वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते छटे पाथशा शिरी गुरु हर गुविन साहिब जी मीरी पीरी के मालक उनके आग्मन गुरु पर उपर शिरोमनी प्रबंदक कमेटी शिरी अमरत सर साहिब से परकाशित गुर्मत ग्यान में इस महा परकाशित अपनी एक मौलिक रजना आपसे सांजा करना चाहूंगी जिसका सिरलेख है गुरु अर्जन देव जी की आखों के तारे छेटम सरूप गुरु नानिक देव जी का गुरु हर गोबिन जी प्यारे शहीदों के सर्थाजव पंचम पाथ्षा गुरु अर्जन देव जी की आखों के तारे बाबा गुटा जी से मिली शस्त्रों की विद्या भाई गुर्दास जी ने पढ़ाए शास्त्र सारे बने अकाल तक्त साहिब के रचयता भक्ती शक्ती के पालन हारे कहीं बने शेर सूर्मा कहीं पे रंग फकीरी इसलिए तो मान गए सब आपके पास थी मीरे-पीरी संत और सिपाही वाला रूप विलक्शन धारा रूप विलक्शन धारा बदी की ताक्तों को दिया आपने जबाब करारा समय का बाद्शा सहन सका सच्चे पाद्शा का नूर इर्शावश गौालियर की किले में कैद कर लिये गए हजूर साई मिया मीर जी जो थे सूफी संथ पीर फकीर सुने खबर जब उन्होंने तब हुए बड़े दिलगीर दिल्ली पहुंचे ततकाल जहां गीर को फटकार लगाई अती हो गई जुलम की करोद तुरंत गुरुजी की रहाई आदेश आपकी रहाई का शिपाही लेकर आए लेकिन आप अकेले रहा होकर बाहर नहीं थे आए बावन राजा जो वाँ कैद थे उन्हें भी छुडवा लाए उसी दिन से आप दाता बंदी छोड केलाए दिन आया दिवाली वाला जो बंदी छोड दिवस केलाए सिखोने हरशो उलास से उस दिन घी के दीप चलाए छटम सवगूप गुरु नानक देव जी का गुरु हर गोविन जी प्यारे शहीदों के सर्ताज वपंचम पाथशा गुरु अर्जन देव जी की जो थे आखों के तारे वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते